हेलो फ्रेंज स्वागत है आप लोग का NCERT जोन में हम रियाल नमबर डिस्कस कर रहे थे क्लास 10 का पहला चप्टर है तो एक्सरसाइज 1.1 डिस्कस कर रहे थे हम इसका पहला कोस्टन ओर्री डिस्कस कर चुके हैं तो इसका 2nd कोस्टन करने वाले हैं Second question क्या है, so that any positive odd integer is in form, is of the form, इस form में हो, मतलब कोई number हो, कौन सा number, positive हो, odd integer, यानि सबसे पहले ये समझने से पहले हम तीन चीज़ समझना पड़ता है, ठीक ना, सबसे पहले आप समझें integer होता क्या है, integer का मतलब है कोई number, कोई भी number हो, whole number होना चाहिए, चाहे हो negative हो या positive, ठीक हो, लेकिन positive हो, और साथ के साथ odd भी हो, ठीक ना, और अगर ये तीनो fulfill हो जाता है, तो इस form में आना चाहिए, ठीक ना, तो देख लो, सबसे पहले positive integer का मतलब होगा, कि यह से इधर होगा, यानि यह से इधर नहीं होगा number, यानि यह 0 भी हो सकता है, plus infinity के बिच कुछ भी हो स सकता है, और उसके बाद positive, positive के साथ साथ क्या होना चाहिए, odd integer का मतलब क्या क्या होना चाहिए, one, three, five, seven, nine, is type का, ठीक है न, odd का एक form होता है, उसका मतलब आपको पता है, कोई number odd का बोला जाता है, जब उस number को 2 से divide करते हैं, तो remainder 1 आता है, जैसे यहाँ फे 5 को 2 से divide करने प उसको odd number बोलते हैं, यानि आप मुझे बताओ, कोई भी number, जो जैसे आपको 15 एक number है, उसका कुछ इस तरह से लिख सकते हो, two into seven plus one, या कोई number 37 को लिख सकते हो, two into 18 plus one, यानि जो number इस form में आजा है, two N, two N plus one, या कुछ भी two T plus one, यानि जिसके last में plus one हो जाए, और जो बचा ह हुआ number है, वो दो से individual हो जाए, तो उसको आप बोल सकते हो, ये number है, odd number, इतना समझ गया न, अब हमें यही, मतलब ये इतना पता होना चाहिए, question बनाने से पहले, ठीक न, अब हमारे पास तीन number है, तीन number क्या क्या है, देखे, तीन number है हमारे पास, एक six Q plus one, एक six Q plus three, six Q plus five, ठीक न, अब Euclid's, जो algorithm था, उसमें आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले कोई number होता था, तो उसको किस form में हम लिख सकते थे, उसको लिखते थे, बी Q plus R, तो एक कोई number ही तो है, ए भी number है, एक A है, एक A है, एक A है, एक A है, ठीक न, तो इसको BQR, तो यानि B यहाँ प होता था हमेंसा है, हमें पता है न, तो यानि कि B का value यहाँ पर, B का value कितना है, 6 है, तो यानि R का value क्या क्या होगा, इफ B equals to 6, तो R का value होगा, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 नहीं होगा, क्योंकि 6 से छोटा होना चाहिए, ठीक है न, तो अब हम तीनो नमबर को लिखते हैं, क्योंकि हम इस प्रूफ क्या करना, प्रूफ करना है कि odd positive integer होना चाहिए, odd positive integer, positive का मतलब क्या होना चाहिए, कि 1 से जादा होना चाहिए, और odd का मतलब होता है, 1, 3, 5, 7, 9 होना चाहिए, integer तो आपको पता ही है, ठीक है न, तो अब स्तीनों को हम इस फर्म में लिखते है, 6Q plus 1, क्या इसक को आप 2N प्लस 1 के फोर्म में लिख सकते हैं तो कि लास्ट में वन तो है ही तो हम 6Q को क्या 2N के फोर्म में लिख सकते हैं हां लिख सकते हैं 2 इंटु 3Q आप कर दो प्लस 1, 3Q को हमें ऐसे यह लोग लिख सकते हैं, 2 into K1 प्लस 1, यानि 2N प्लस 1 के फॉर्म में आ गया है, यानि यह वाला odd number है, odd है, positive integer है, जहाँ पे Q कोई भी number हो सकता है, जैसे K1 कोई भी integer हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हमें proof करना है कि positive integer हो, यह total on number, तो K को हमें क्या लेखना पड़ेगा, 0 से जादा ही लेना पड़ेगा, नहीं तो अगर negative ले ले लेंगे, तो total negative हो जागा, लेकिन हमें negative आना नहीं चाहिए, यानि K का value कितना आना चाहिए, 0 से, K का value, K एक integer है, और K1 का value greater than equals to 0 आना चाहिए, second partner, 6Q plus 3 है, क्या आप इसको भी 2N plus 1 for में लिख सकते हो, हाँ लिख सकते हैं, देखो, सबसे पहले हम इसको 6Q plus 2 plus 1 लिख सकते हैं, इसको अब break, इसको आप क्या करना है 2N for मेला ना है, तो 6Q plus 1 को क्या लिख सकते हो, 2 common ले सकते हो आप तो 3Q plus 1, प्लस 1 ठीक है तो यहां पर क्या बचा है यहां पर इसको हम बोल सकता है 2 into k2 plus 1 यहां सेम प्रोसेस रहेगा यहां पर भी थार्ड भी ऐसे है 6q plus 5 equals to 6q plus 4 plus 1 क्योंकि 1 तो लाना है आपको क्योंकि आपको कैसे भी करके प्रूफ करना है तो 2 common यहां लेलो तो यहां क्या लेओ कि 2n के फर्मिल लेगा यानि यहां भी 2 लाना है 3q plus 2 plus 1 ठीक है न यह भी आगया 2k3 plus 1 यह भी odd integer यहां हम बोल सकते हो न कि यह वाला नमबर यह वाला नमबर यह वाला नमबर यह वाला नमबर एंगर तिनो दो से डिवाइड करने का remainder हमेसा क्या आ जाएगा तुछ तीनो director यह वाला नमबर यह ओप्रूफ करते हुआ तो यह लिग सकते है इतना अब नेक्स करतां इस्कों कोसों थोरा ट्रीकी है इस्द मुझे बताओ जैसे कोई number है जैसे question पहले समझते है an army contingent of 616 member is to march behind an army band of 32 member in a parrot the two groups are on the march in the same number of column what is the maximum number of column in which they can march आपको बताने सबसे पहले क्या है दो group है एक group में कितने लोग है 32 दूसरे group उसके just behind में है वहाँ पे 616 लोग है आपको देवो सबसे पहले यहाँ पे Euclid's theorem अगर आपको पता था कि हम लगाना है तब तो लगा सकते थे लेकिन अगर नहीं पता रहता है question अगर examination paper में आ जाता तो हमें नहीं पता ना कि किस chapter का है मतलब obviously नहीं पता रहता है क्योंकि उतना याद नहीं रख सकते ने कि कौन सा question किस chapter में है हमें तो question देखके उसको handle करना होता है चाहो किसी chapter का हो तो सबसे पहले देखो आपको करना क्या है कि 32 को अब देखो यहाँ पे column से होना चाहिए इसका मतलब क्या है 32 को कुछ इस type से divide के है 32 को मतलब एक यहाँ पे रहेगा बाकी जो soldier है उसके पीछे-पीछे रहेगे ठीक ना बाकी soldier उसके पीछे-पीछे रहेंगे तो बताना है आपको कितने line ऐसे होंगे कितने line ऐसे होंगे कितने column 1,2,3,4,5,6 कि इसको भी same उतने ही में ही डाल सकते ताकि एक भी extra sanic extra soldier बचे ना और सब इसके पीछे-पीछे ही आ जाए ऐसा ना कि आप जैसे मालूम मैं एक example लेता हूँ यहाँ पर आपके पास 6 लोग है और यहाँ पर आपके 10 लोग है तो आप इसको क्या कर लोगे इसको आप कर लेते हो 3 column में कर देते हो कि 1,2,3 3 column में कर लेते हो 2,2 लोग होगे 6 आगे लेकिन इसको भी आपको पीछे ही करना है तो आप क्या करते है 10 को कैसे कर लोगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 एक बच गया क्या कर लोगे उसका नहीं कर सकते है इसलिए इस ऐसे question में column जब same column निकालना हो तो एचसी अफी निकालना पर लेगा तो आपको सबसे पहले एक नमबर है दो नमबर है 616 और दूसरा है 32 आपको simple form पता है a equal to b q plus r जहां पर a क्या है ये वला b क्या है ये वला q क्या आता है question और r क्या आता है remainder तो कर दो 616 equals to 32 into क्या हो गए यहां पर 32 को आप 19 से multiply करोगे और उसके 8 add करोगे 32 को 19 से multiply करते है तो 608 आता है ठीक है ना तो 8 extra बच गया ना यानि इससे हमें क्या पता जलता है कि हम try कर रहते हैं देखो इससे हम यह पता जलता है कि अगर हम एक line में 32 को रख देते ठीक है ना पूरे 32 को एक line में रख देते है सब को यह line में और फिर 616 को पीछे से रखते रहते है तो 19 line में तो 616 आ जाता 19 line में लेकिन फिर भी आठ सैनिक बच जाते है भाई उसको कहा रखते है उसके लिए अलग line बनाना ही नहीं है ठीक है ना इसलिए 8 जो soldier है वो बच गया तो आप क्या करते है इसमें जब यहाँ पे हमें पता है कि जब र 0 आ जाता है अगर र 0 आ गया तो जो यह वाला होता है वही HCF हो जाता है जो B है वही HCF हो जाता है लेकिन if R not equal to 0 तो जो B है उसको A मान लेते है यानि इसको 32 को यहाँ पे मान लेंगे और जो R है उसको B के जापे लाते है A equals to B Q plus R यानि अब Q क्या होगा 32 equals to क्या लिख सेटे है 8 into 4 plus 0 तो यानि जिस समय 8 into 4 plus 0 8 4 जा 32 आ गया अब R 0 हो गया R जिस समय 0 आ जाएगा उस line में जो B क्या value होता है वह ही HCF होता है V equals to 8 यानि HCF 616 और 32 का जो HCF होगा यही हमारा answer है ठीक है अब नेक्स्ट कोशन देखते है ठीक है इसमें यही दोनो रहते नहीं देते है क्योंकि मैं चोटी चादो चोटी चोटी वीडियो को नहीं एक वीडियो में जो 4th और 5th question है वो दोनों discuss कर लेते है क्योंकि दोनों एक टाइप का question है ठीक है पेंस थैंक्यू हेलो फ्रेंज स्वागत है आप लोग का एंजी आटी जोन में फ्रेंज तीम तक और लेट डिसकेश कर चुके है 4th question डिसकेश करते है यूजिंग मतलब यूज यूट्लिय डिविजन लेमा जो कि यह बना है जो डेट स्कॉर अफ एनी पॉजिटिव इंटीजर ध्यान देना स्कॉर अफ एनी पॉजिटिव इंटीजर इस आइधर टा फॉर्म ऑफ 3m और 3m प्लस 1 फॉर सम इंटीजर एम जैसे मैं बता रहा है कि आप कोई भी नंबर ले लो जैसे आप लेते हो फाइब जैसे कोई लेकिन नंबर क्या लेना है पॉजिटिव इंटीजर यहानी जीरो से ज्यादा इंफनिटी के बिच कोई भी नंबर लेना है ठीक ना अब कोई भी नंबर लो तो उसका जो स्कॉर होगा हमेशा थ्री एम यह ठ्री एम प्लस वन केफर में बनेगा से देखो है 5 खांक करते हब तो 25 आप इसको 3 एम के फां में लिख सकता है यह 3 यह ठ्री एम प्लस वन के फ्में 1 का फ्लस वन सी ए से पिलिख सै ठालो 1 लेकिते है अब कोई नंबर लो और लेते हैं 9 9 का स्कॉर करो कितना होता है 81 81 को क्या लिख से तो 3 इंटू 27 लिख से तो 2 का 4 तो 3 इंटू 1 प्लस 1 हो जागा 4 का 16 3 इंटू 5 यानि सबका यही होगा इसी फॉर्म में आगा तो आपको इसको प्रूफ कैसे करना है इस पर्टिक्लर डिविजन लेवा के ट्योरीग आधार पर तो सबसे पहले हमें देखो किस फॉर्म में आना चाहिए है तो सबसे पहले हमने कोई एक positive integer माना है एक positive integer जहाँ पर B क्या है ठीक है ठीकत थ्री Q प्लस R है तो जहां पर अगर B 3 है तो ध्यान देज़े R क्या क्या हो सकते R का value 0 से लेके B से छोटा ही होता लगिन 0 का बरावर हो सकते R का value होता 0 1, 2, 3 नहीं होगा ठीक है उसके बाद हम क्या कर लेते हैं सब ले लेते हैं एक लेते हैं A 3 Q प्लस R 0 तो हटा दो फिर एक और नमबर लेते हैं कौन सा 3 Q प्लस 1 3rd का नमबर लेते हैं 3 Q प्लस 2 हमने अपने मन से कोई नमबर ले लिया ठीक है न फिर हम इसके square करने का try करते हैं इसके square करते हैं 9 Q square ठीक है इसके square किये तो क्या हो जागा 3 Q प्लस 1 का whole square प्लस 3 Q प्लस 2 का whole square ठीक है न इसको करेंगे तो 9 Q square को हम कैसे लिख सकते हैं 3 into 3 Q square लिख सकते हैं यह आगे है न उस form में जो अब चाहते हैं तो 3 into M के form में ठीक है न और इसको कैसे लिख सकते हैं इसका square करते हैं 9 Q square plus 1 प्लस 6 Q इसको भी लिख सकते हो आप 9 Q square 9 Q square plus 4 plus 12 Q ठीक है तो इसको लिखते है 3 into 3 Q square यह इन 3 के इस वह हम में जैसे 3 K1 हम लिखते थे और देखो और इसको क्या लिख सकते हो 3 यहां से common लिए थे यहां बचा क्या 3 Q square plus 6 Q में से 3 common लिख थे 2 Q बचा और 1 को बाहर करते हैं क्यों कि यहां common लिख लिए कुछ बचा ही नहीं है इसको भी same है इसी तरह जैसे यहां को इसको हम ऐसे लिख सकते हैं इसको थोड़ा एक और लाइन बढ़ा देख इसको मैं असे लिख सकते थे 9 Q square plus 12 Q 12 Q plus 3 9 Q square plus 1 तो यहां से हम आप क्या कर सकते हैं 3 common ले सकते हैं 3 common लेंगे तो यहां क्या बचाएगा 3 Q square plus 4 Q plus 1 और बाहर बचा ना तो क्या यह भी उस form में आ जाएगा 3 Q square plus 4 Q plus 1 plus 1 यह भी जैसे यह भी आगया 3 के 1 एक इस form में 3 के 2 प्लस वन के form में जो हम चाहते तो वह ही आया या तो 3M के फॉर्म में या 3M प्लस 1 के फॉर्म में तो इससे क्या पता चलता है जहां भी K1, K2, K3 एक पॉजेटिव इंटीजर द्यान दे जब पॉजेटिव इंटीजर निगेटिव दे नहीं सकते क्योंकि हमें क्या लेना है स्कॉायर का कभी वैल्यू होगा हमें इसा पॉजेटिव होता है तो अगर आप K1 को अप ले लो माइनस 5 तो क्या जाएगा माइनस 15 क्या कभी किसी का स्कॉायर इस टाइप से आएगा आए गई नहीं ठीक ना तो ठीक ना तो इससे हमें क्या पता जलता है स्कॉायर अफ एनी पॉजेटिव इस आईधर फॉर्म अफ 3m और 3m प्लस 1 एलिग सकते हो आप ठीक है यह स्कॉायर अफ अनी नमबर हैंस वी से ड़त इसकॉयर अफ अनी पॉजेट इनी पॉजेट इस आइधर अफ तो फॉर्म और एज़एट प्लस वाण ठीक है समझ गया नेक्स क्कॉश्ण करते हैं next question इसी का थोड़ा यह स्क्वार बला था और क्यूब बाला है देखो using Euclid division lemma to show that q of any positive integer is a form 9m 9m plus 1 9m plus 8 बस इसमें कुछ नहीं करना है same case वही बला कर देना है कि सबसे पहले क्या number है आपका 9m 9m plus 1 9m plus 8 इस form में आना चाहिए तो सबसे पहले इसमें क्या कर लो आप अपने साइट से तीन नमबर है ना तीन नमबर है तो अपने साइट से मान लो क्या है एक को इस positive integer हो और मान लो b equals to 3 ठीक है ना दोनों को मान लिया तो b अगर 3 है तो r क्या क्या होगा जीरो से लेखे 3 से कम होगा r क्या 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 हो 0 1 2 ठीक है ना तो आप इसको तीनों के इस अलग लग ले सकते हो कि अगर हम a ले है 3 q का क्या क्यक्य है क्यों किना क्यूंकि हम निया अगर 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 ले क्या लेख सकते है 2 q पि फिर हम ले सकता है 3 q प्लस 2 अब इसको भी कुप कर ओ सका तो ते क्या हूं 10 Cheers 택ैवend q q इसको भी क्यूब कर को क्यूब कर ओ मैं बता दरहा हूँ इसको क्यों करने पर आता है 27 जैसे आपको फर्मॉला पता है ने मैं लिख देता हूँ फर्मॉला ताकि आप यहाथ कर सको a plus b का whole q होता है aq plus bq plus 3ab into a plus b तो अब इसका value आएगा 27 q q plus 27 q square plus 9 q plus 1 तो यहाँ से भी आप किस फर्म में लिख सकतो हो यहाँ से मालो मैं इन तीनों से तो 9 common ले लुगा तो यहाँ पर बचे आखेया तो हम यहाँ से form बचान इन के च्टू प्लस 1 के फोर्म में जबाए प्लस Key Il जो सब्सक्वाइद एक तरा इसका क्यूंप करो गे तो आएगा कुछ इस तरह 27 q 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 36 q plus 8 अब आप सीख लेना अगर नहीं आता हो तो आप देख लेना इसको इस फॉर्मुला पर रखके क्वाई प्राइब कर लेना अगर फिर भी कोई प्राउलम हो तो आप पूश सकते हो ठीक न तो इसका क्या दागा यहां से देखो आठ यहां बचाना तो यहां पर हम कॉमन ले तो नाइन कॉमन ले सकते हैं तो नाइन इंटू के 3 प्लस एट यहां हम यही ही किस फॉर्म मेर वहां या तो 9 M के फॉर्म मेर आए यह 9 की फ़र्म मेर आए कि एक लिस्ट तीन तो लूँ ही लूँ जिसे हमारा तीनो एक लिस्ट प्रूफ हो जाए ठीक है ना तो इसको तीन बार लेना का यही कारा है कि मैं ट्राइ कर रहा था कि तीनो आ जाए ठीक है तो थैंक यू फ्रेंज और और कोई डाउट भी हो और कोई डाउट हो तो आउप लीजS and CRT जोन के नाम के Facebook Page भी है और Instagram पेज भी है तो आप इन दोनों पर मैंसेज कर सकते हैं ठीक है न और में ठीक है कि जल्दी से जल्दी जबाब देने का ठीक है और अच्छे से जवाब देने का ठीक है फ्रेंस थैंक यू थैंक यू सो मच